सब्सक्राइब करें Fully for world YouTube channel को और साथ दिए गए बेल आइकन पर प्रेस करें ताकि हमारी तमाम न्यू आने वाली वीडियो आपको मिल सके। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं Fully for world YouTube channel. मेरा नाम है आज़म और यहाँ पर आइए वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है उनके लिए जो कि ओल्ड एसी परचेज़ करते हैं, लेकिन उनको नहीं पता कि ओल्ड एसी परचेज़ करने से पहले क्या क्या चीज़ें चेक करनी चाहिए। तो उसमें एक इम्पॉर्टेंट चीज़ जो कि अभी मैं आपके सामने एसी की के पास ही हूँ, तो एसी परचेज़ करने के लिए मैं यहाँ पर आया हूँ, तो मुझे यहाँ पर जो फॉल्ट देखने को मिला है, तो आप भी जब भी एसी ओल्ड एसी परचेज़ करें तो आप लाजमी इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। तो यहाँ पर वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, चैनल पर नहीं है तो Fully for world YouTube channel को सब्सक्राइब भी लाजमी कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड, यहाँ पर मैं आपको बताऊँ कि जब एसी को मैंने अभी आकर ऑन किया, मैक्सिमम स्टार्टिंग पर तो आइस नहीं आई, लेकिन 15-20 मिनट आधे घंटे के बाद तकरीबन जाकर जो है इस पर आइस आई। जब भी आप ओल्ड एसी लें तो उसको कम से कम जो है आधा पौना घंटा लाजमी रन करके देखें, चला कर देखें। अभी आप देखें यहाँ पर इसके पाइप के ऊपर आइस आ रही है। ये वीडियो उनके लिए है जिनको बिल्कुल भी नहीं पता एसी का, जिनके पास टूल्स भी नहीं होते, कुछ भी नहीं उनको इलम, लेकिन एसी परचेज़ करना चाहते हैं तो ख़ुद ही जाकर, तो वो इस चीज़ का ख़ास ख्याल रखें जो कि मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ। ये जो आइस आ रही है ये इसका बता रहा है कि भाई इसमें गैस लीकेज है, कहीं ना कहीं से, इंडोर से आउटडोर से ये नट भी लीकेज हो सकता है, खैर कहीं ना कहीं से इसमें लीकेज है। अभी इसमें जो गैस है वो कम है। कूलिंग परफॉर्मेंस इसकी अगर आप चेक करेंगे तो आपको कम ही मिलेगी। तो मैंने देख लिया है कूलिंग भी कम है और यहाँ पर कुछ देर 20-25 मिनट आधे घंटे बाद जाकर ये अभी मुझे आइस दिखा रहा है। एक तो आइस आ रही हो तब आप एसी परचेज़ ना करें क्योंकि उसमें लीकेज है। और दूसरे नंबर पर अगर उसके घर के आसपास कहीं बिल्कुल करीब, बिल्कुल करीब मतलब हाफ के किलोमीटर राउंड इसके अंदर अंदर ही इसके आसपास कोई गंदा नाला हो जिसमें गंदा जो पानी है वो चलता हो, फैक्ट्री एरिया हो, ऐसा गंदा नाला हो, तो फिर भी आप एसी परचेज़ ना करें क्योंकि उस पर लीकेज की मेन बहुत बड़ी प्रॉब्लम होगी। अगर नाला काफ़ी दूर है और यहाँ पर आइस आ रही है फिर आप परचेज़ कर सकते हैं, बट आपको जो है उसमें लीकेज क्लियर करवानी पड़ेगी। लीकेज छोटी हो सकती है, बड़ी हो सकती है, इंडोर आउटडोर कहीं भी हो सकती है। जैसा कि यहाँ पर अभी लीकेज है, इसमें इन्वर्टर हो एसी, नॉन इन्वर्टर हो, दोनों का मैं आपको बता रहा हूँ, एक टन, दो टन, डेढ़ टन, जितने भी टन का हो। तो यहाँ पर ये एसी अभी मैं परचेज़ नहीं करूँगा क्योंकि इसमें जो है आइस आ रही है, ये तो मुझे पता चल गया कि इसमें गैस लीकेज है। इसके इर्द गिर्द नाला गंदा तो नहीं है, बट मैं इसलिए परचेज़ नहीं अभी करूँगा क्योंकि इसमें गैस लीकेज है तो गैस मुकम्मल होगी ये कैसे पता चलेगा बिना टूल्स के, मतलब जो टेक्नीशियन नहीं है वो कैसे मालूम करेंगे। जब गैस मुकम्मल होगी, आधा पौना घंटा एसी को आप रन करें, चलाएं, आउटडोर के आगे आकर आप देखें आउटडोर की फ़ैन स्पीड जो है वो ठीक है, उसकी एयर चेक करें कि वो नॉर्मल आपको हीट गर्म आनी चाहिए, ठीक है। और दूसरे नंबर पर ये दोनों पाइप ठंडे होने चाहिए, ठीक है, ऊपर वाला बड़े वाला मोटे वाला भी और छोटे वाला बारीक वाला भी, लेकिन बारीक वाले से मोटे वाला ज़्यादा ठंडा होना चाहिए, ठीक है। ये चीज़ पॉइंट अपने जहन में नोट कर लें, पक्का अपने जहन में बिठा लें कि आइस किसी पाइप पर नहीं आनी चाहिए, बड़े छोटे किसी पाइप पर नहीं आनी चाहिए, ठीक है। और ठंडा जो है दोनों होंगे, चिल दोनों होंगे पाइप, लेकिन नीचे बारीक वाले पाइप से ज़्यादा ऊपर जो है मोटे वाला पाइप वो ज़्यादा चिल होगा। और इसकी जो आउटडोर की फ़ैन स्पीड है वो आपको फ़ैन जो है गर्म एयर थ्रो जो है वो आपको निकालता हुआ मिलेगा। आपने वो चेक कर लेनी है कि गर्म हवा आ रही है कि नहीं, गर्म आ रही है, दोनों पाइप ठंडे हैं, आइस नहीं आ रही। इंडोर की कूलिंग फिर आप चेक करेंगे तो आपको कूलिंग उसकी परफेक्ट मिलेगी। तो जब भी एसी परचेज़ करें तो इस चीज़ का लाजमी ख़ास ख्याल रखें। अभी तो एसी परचेज़ करने के लिए मैं आया हूँ, इसलिए मैंने आपको ये वीडियो में बताया कि यहाँ पर फॉल्ट क्या है इसमें और क्या क्या चीज़ आपको चेक कर लेनी चाहिए। एक मैंने पहले भी वीडियो ऑलरेडी बनाई हुई है जिस पे मैंने आपको बताया था कि गंदा नाला अगर आसपास हो, यहाँ पर अगर लीकेज है या नहीं है, आपने वो एसी परचेज़ नहीं करना, बिल्कुल करीब जिसके होगा, क्योंकि वो जल्द एक दो माह बाद या एक साल के अंदर अंदर लीकेज आपको देगा। I hope कि आपको वीडियो पसंद आई होगी और इससे आपको कुछ सीखने को मिला होगा, कुछ जानकारी आपको मिली होगी। वीडियो आपको पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नहीं है तो Fully for world YouTube channel को इस वीडियो के नीचे रेड बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब लाजमी करें और साथ घंटी के बटन पर प्रेस करके ऑल का नोटिफिकेशन लाजमी से क्लिक कर लेना, फिर ही आपको हमारी न्यू हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। मैं मिलता हूँ आप फ्रेंड्स आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much. अल्लाह हाफिज़।